हेलो स्टूडेंट, नमस्कार। कैसे हो? I hope अच्छे होंगे। तो जैसा कि देख रहे हैं कि आज हम लोग sadharan byaj यानी सिंपल इंटरेस्ट का इंट्रोडक्शन के बारे में जानेंगे। तो इसमें सबसे पहले क्या होता है, मूलधन। मूलधन को प्रिंसिपल बोला जाता है। तो यह वह धन है जो कोई व्यक्ति किसी व्यक्ति या बैंक या अन्य वित्तीय संस्थानों से कर्ज के रूप में लिया जाता है। मतलब जो धन हमें किसी व्यक्ति या किसी बैंक या किसी वित्तीय संस्थानों के द्वारा हमें कर्ज के रूप में मिलता है उसको क्या कहते हैं, मूलधन कहते हैं। उसको हम पी से संकेत करते हैं। ठीक है। इसके बाद आता है समय यानी कि टाइम। कर्ज के रूप में लिया गया धन एक निश्चित अवधि के बाद देना पड़ता है, यह अवधि समय कहलाता है। मतलब जो भी हम कर्ज लेते हैं उसको एक समय के बाद लौटाना पड़ता है, तो वो जो समय अंतराल होता है उसको समय कहा जाता है। इसको टी से डिनोट करते हैं। ब्याज यानी कि इंटरेस्ट। कर्ज लेने वाला व्यक्ति समय की समाप्ति के बाद मूलधन के अतिरिक्त कुछ और राशि का भुगतान करता है, यह अतिरिक्त राशि ही ब्याज कहलाता है। जैसे हम हज़ार रुपया लिए किसी से और उसको एक हज़ार एक सौ रुपया यानी कि ग्यारह सौ रुपया दिए, तो जो एक सौ रुपया हो गया जो हज़ार के अतिरिक्त है वो ब्याज कहलाता है। इसको आई से डिनोट करते हैं। ठीक है। मिश्र धन यानी कि अमाउंट, यह वह संपूर्ण राशि है जो कर्जदार द्वारा लौटाया जाता है। स्पष्टतः इसमें मूलधन तथा ब्याज दोनों शामिल होता है। जैसे जो राशि हम लौटाते हैं, जैसे एक हज़ार प्लस सौ रुपया, तो यानी कि ग्यारह सौ रुपया, जो ग्यारह सौ रुपया हुआ वो हमारा क्या मिश्र धन हुआ, तो जिसको हम ए से डिनोट करते हैं। दर, दर यानी कि रेट ऑफ इंटरेस्ट। प्रत्येक कर्ज एक निश्चित दर पर दिया जाता है जिसे प्रतिशत में व्यक्त किया जाता है। जैसे बोला जाता है कि हम दस परसेंट इंटरेस्ट पर देंगे, बारह परसेंट इंटरेस्ट पर देंगे, तो वही दर कहलाता है। इसको हम आर से डिनोट करते हैं। अब हम आ जाते हैं सिंपल इंटरेस्ट से रिलेटेड कुछ फार्मूलाज यानी कि सूत्र के जानेंगे, सूत्र को जानेंगे। जैसे ए, ए यानी कि क्या हो गया, अमाउंट यानी कि मिश्र धन। जब हम मिश्र धन हमको निकालना रहता है तो क्या होता है, वो प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट यानी कि मूलधन और प्लस ब्याज जो होता है उसको अमाउंट कहते हैं। ऐसा ही मतलब sadharan byaj जब निकालना होगा तो हम क्या करेंगे, principal plus into rate into time by hundred, ये फार्मूला होता है P R T by hundred. उसी तरह यदि हमें प्रिंसिपल निकालना हो होगा तो interest into hundred by rate into time, मतलब यही फार्मूला से ये सारा फार्मूला बन जाएगा। जैसे पी निकालना है तो पी में निकालने में क्या करेंगे, ये सौ को इधर डिवाइड है तो इक्वल टू किधर जाएगा तो मल्टीप्लाई हो जाएगा, बाकी ये जो दोनों रेस्ट बच गया ये इधर मल्टीप्लाई तो इधर डिवाइड में चला जाएगा, ठीक है। उसी तरह रेट, रेट निकालना है तो ये हंड्रेड इधर जाएगा तो आई इंटू हंड्रेड हो जाएगा, और बाई क्या बचा टी और पी, तो टी और पी नीचे मल्टीप्लाई हो जाएगा। उसी तरह यदि टाइम निकालना है तो ये हंड्रेड आई के साथ सिंपल इंटरेस्ट के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, बाकी जो बचेगा पी और आर ये डिवाइड में हो जाएगा, ठीक है। I hope आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।